अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हो रहा है रमज़ान का लास्ट रोज़ा, तो आज हमने कहा क्यों ना बना लिए जाएँ घर में दही भल्ले। दही भल्लों के साथ बनाए जाएंगे एक साइड पे पुलाव। तो सबसे पहले हम दही भल्ले स्टार्ट करते हैं कि हमने ले लिया बेसन, बेसन में डाल दिया नमक, नमक में डाल दिया हमने मिर्चें। मिर्चों का तड़का लगाने के बाद हमने इसमें डाल दिया है हल्दी का थोड़ा सा, ताकि जो है ना कलर बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा आ जाए। आगे हम इसमें डालेंगे चाट मसाला, गरम मसाला, गरम मसाला नहीं बल्कि चाट मसाला डालेंगे और अजवाइन थोड़ी सी डालेंगे, ज़ीरा थोड़ा सा डाल देंगे ताकि हमारे पेट भी का हाजमा भी ठीक रहे, क्योंकि आगे ईद भी मनानी है। ठीक हो गया। ये देखें जी, हमने इसमें सारी चीज़ों को डाल दिया है अच्छी तरीके से, इसे हम करेंगे मिक्स। लेकिन अभी क्योंकि मेरी वॉल्यूम ज़्यादा तेज़ जा रहा है जबकि स्पीड थोड़ी स्लो जा रही है, तो ये हमने जी इसमें जी डाल दिया है। और थोड़ी सी इसमें आपने कलौंजी लाजमी डालनी है। देखें हम ऐसे तो कलौंजी खा नहीं सकते, कलौंजी अगर आप खाएंगे तो बहुत ही आपके लिए सेहतमंद होती है। ये एक जो है ना हमने इस रेसिपी का आपको समझे सीक्रेट मैंने बता दिया है कि आपने थोड़ी सी कलौंजी ऐड लाजमी कर लीजिएगा। ठीक है जी। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालें और इसका जो है ना गाढ़ा सा पेस्ट बना लें। ठीक है जी। अब इसको मिक्स करते हैं, mix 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 mix, थोड़ा सा पानी और डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। ठीक है जी। ये अच्छे से खूबसूरत तरीके से आप इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और आपने ये पेस्ट गाढ़ा सही बनाने के, आप देख सकते हैं मैंने कितना थिकी पेस्ट है। अब इसमें खुशबू और रंगत के लिए हम थोड़ा सा धनिया पुदीना जो है ना बारीक कटा हुआ डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूसरी साइड पे हमने जो है ना जी चूल्हे के ऊपर रखना था। अब आपके घर में भी होगी कोई एक पकौड़ों वाली काली सी कलाई, उसको रख दें चूल्हे के ऊपर और उसमें डालें तेल और डाल के उसमें डाल दें आप भले आराम आराम से मज़ेदार। ये देखें जी कैसे प्यारे प्यारे गोल गोल प्यारे प्यारे गोल गोल भल्ले बन रहे हैं, हल्के हल्के से फ्राई हो रहे हैं। ज़रा इनको अच्छे से फ्राई कर लें, फिर इनको निकालते हैं बाहर। ठीक है जी। साथ साथ जो है ना दूसरा काम भी करते जाएंगे, लेकिन बात ये है कि अगर नज़र इधर से उधर कर दो तो भल्ले जो है ना ख़राब भी हो सकते हैं। तो हमने पहले भल्लों को अच्छे से लाइट सा ब्राउन कलर किया, अब हमने इनको निकाल लिया बाहर। बाहर निकालने के बाद इन्हें रखते हैं साइड पे। अब जो हमारे पास बेसन थोड़ा सा रह गया था उसके अंदर थोड़ा सा और पानी ऐड करके उसे थोड़ा सा पतला करते हैं और हम ये अब डालेंगे इसके अंदर। समझ तो आप गए हैं ना क्या बना रहे हैं हम। ये भल्लों की छोटी बहन छोटी छोटी पकौड़ियाँ हम मैं निकाल रही हैं इस पे चीज़। ये देखिए जी ज़बरदस्त रमज़ान की रौनकें, रमज़ान में यही तो रौनकें होती हैं कि जैसे ऐसे कि नमाज़ पढ़ी जाती है उसके बाद जो है ना किचन की तरफ रुख किया जाता है और मज़ेदार जो है चीज़ें बनाई जाती हैं। जैसे ही रमज़ान ख़त्म हो जाए तो ये चीज़ों की भी रौनक जो है ना ख़त्म हो जाए तो इनके खाने का दिल भी नहीं करता। अच्छा जी, अब हमने ले लिया दही, दही के अंदर हमने उसको सही तरह फेंट फूंट लिया, धनिया पुदीने की चटनी थोड़ी सी मिक्स की है। अब हमने इसके अंदर ज़ीरा डाल दिया जी, काली मिर्च डाली, लाल मिर्च डाल दी है और थोड़ा सा चाट मसाला डाला और हस्ब ज़ायका नमक डाला है। अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सीक्रेट इंग्रेडिएंट इसके अंदर है कि आपने थोड़ी सी इसके अंदर चीनी मिक्स कर लेनी है। ठीक है जी। जैसे आपको मिलते हैं बाज़ार से दही भल्ले, आज बनने वाले हैं वही मज़ेदार किस्म के भल्ले।
चलें जी अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स मिक्स करने के बाद अच्छा जी यहाँ पे जो है जो भल्ले और भल्ले की बहनों दोनों को मैंने पानी में रख के भिगो दिया था। इसके अंदर हमने प्याज श्याज ऐड कर दिया, आलू को मिक्स किया, बॉयल करके पहले से रखे थे। मिक्स करने के बाद अब जिनको भिगोया था इनको भी जो है ना भल्लों के अंदर डाल देंगे। दूसरी साइड में हमने चूल्हे के ऊपर रख दिया है बड़ा सा देचका, देचके के अंदर डाल दिया प्याज, ये रख दिया गरम मसाला के सामान और बनाने लगे हैं पुलाव। अब देखें जी प्याज अच्छे से तरफ तुरफ गया है तो उसके अंदर हमने मसालों को भी तरफने के लिए, गरम मसालों को भी तरफने के लिए डाल दिया है। इसके अंदर अब डाल दिया जी अदरक लहसुन का पेस्ट, अच्छे से तरफ जाए। अब डालने लगे मुर्गी के, वो भी जो है ना सही तरीके से तेल के अंदर फ्राई श्राई हो जाए, तरफ तुरफ जाए तो ये भी जो है ना मज़ेदार सा बन जाए। डालते जाएं जी। ये देखें जी अब इसको हम आहिस्ता आहिस्ता प्यार से मोहब्बत के साथ मिक्स करेंगे। नमक, चीनी, चीनी कह रही हूँ, नमक होगी, हल्दी होगी, लाल मिर्च होगी और पुलाव मसाला नेशनल का आपने मिक्स कर के एक साइड पे रख लें। टमाटर डालें, साथ ही के मसाले मसूले डाल के अच्छे से तरीके से ना इसके अंदर को धनिया मिर्चें जो जो है ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਮਸਾਲੇ ਤੁਸਾਂ डालने डाल दूल के ना सही तरह भुन पान लो ते साइड ते रख छोड़ो, ठीक है जी। फिर आपने जो है ना एक साइड पे चावल भिगोने। अभी तो हमारा क्योंकि भुना नहीं है तो अभी हम इसको जो है ना भून रहे हैं और साथ साथ जो है ना अल्लाह माफ़ करे जी, अल्लाह जी रोज़े कबूल फरमा लीजिएगा। खाने बनाते वक्त ना एक तो जो है ना मुंह में पानी आ जाता है ये इनकी खुशबुएं सूंघ सूंघ के। अच्छा जी ये देखिए जी मुर्गी मेरी बड़ी मज़ेदार तैयार सी हो गई, गल गई। अब मैंने जो है ना भून गया था मसाला तो अब इसमें हमने जो है ना अपने चावलों के हिसाब से पानी मिक्स कर लिया। दूसरी साइड पे जो तो भल्ले हमने तैयार किए थे, पानी में भिगोए थे, वो दही के अंदर हमने डाल दिए, मिक्स कर देते हैं इनको जी अच्छे से खूबसूरत तरीके से। अब ये देखें जी इन्होंने डाली है दही भल्लों ने, भल्ले और उसकी बहनों ने, यानी कि जो बहनें थी उसकी, उन सब ने डाल दी है दही के अंदर डुबकी और ये अब हो रहे हैं सारे मिक्स। और ये हाँ हाय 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 क्या मज़ेदार। अब इसको हम करेंगे डेकोरेट ज़रा, लेकिन दूसरी साइड पे हमने जो चावल रखे थे वो भी हमारे माशा से मज़ेदार चावल भी तैयार हो चुके हैं। अल्लाह पाक कबूल फरमाए, आमीन।